Hello friend, welcome to the channel Solution. आप देख रहे हैं एक्स फॉर्म एक्सक्लूसिव सीरीज, जिसमें हम बात करते हैं एक्स फॉर्म के अलग-अलग ऑब्जेक्ट को कैसे परफॉर्म करें, उनका एक डेमोन्स्ट्रेशन वीडियो। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के डेट में आपको हर जगह इस तरह के प्रैक्टिकल परफॉर्म करने हैं। दुर्भाग्य से कई जगह ऐसे सॉफ्टवेयर अवेलेबल नहीं है, तो आपके कॉलेज में भी अगर अवेलेबल नहीं है तो ये सबको देखिए ताकि सीखेंगे और आगे आने वाले समय जब अवेलेबल होगा तो आप अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। आपके लिए बहुत ही वाइटल्स वीडियो है। आज का जो हमारा ऑब्जेक्ट है इन सिलिको मेथड को फॉलो करते हुए, that means X form software को फॉलो करते हुए, यह है to study the Antiulcer Activity of given drug by using pylorus ligation method. यानी कि हमको आपके दिए गए ड्रग के ऊपर ये इवैल्यूएशन टेस्ट लगाना है कि दिया गया ड्रग क्या आपको अल्सर से रिलीफ प्रोवाइड करता है, क्या उसके अंदर Antiulcer Activity है, ये आपको चेक करना है। तो उसके लिए दो चीज़ें जाननी पड़ेंगी कि अल्सर क्या है और ये Pylorus Ligation Method क्या है। ऑब्जेक्ट से सवाल पूछिए, क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है, वो आपको जवाब देने लगेगा, वही उसका जवाब प्रिंसिपल कहलाता है। बेसिकली peptic ulcer हो या कोई नॉर्मल अल्सर हो, उसको हम कैसे समझ सकते हैं। जब कभी भी आप छोटे थे या अभी भी दौड़ते भागते हैं और गिर जाते हैं तो आपकी कोहनी या फिर घुटना या फिर कोई शरीर का हिस्सा छिल जाता है, तो फिर आपको पेन होता है। उस पर अगर गलती से कोई नमक मिर्च ऐसी चीज़ें लग जाएं, पसीना लग जाए, तो फिर दर्द का एहसास क्या होता है वो आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो जैसे आपका सतह ऊपर का हिस्सा छिल गया है, वैसे ही आपके अंदरूनी पार्ट, डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदरूनी पार्ट अलग-अलग पार्ट हो सकते हैं, अलग-अलग हिस्सा हो सकता है, उसमें अल्सर की पॉसिबिलिटीज बनने लगती है। उसके पीछे का कारण क्या है वो भी आपको समझाता हूँ। दो फैक्टर काम करते हैं हमारी बॉडी में, अटैकिंग फैक्टर और डिफेंसिव फैक्टर। डिफेंसिव फैक्टर मतलब वो फैक्टर जो आपको अल्सर से बचा रहे होते हैं, जिसके अंदर का सोडियम बाइकार्बोनेट वगैरह आते हैं, और अटैकिंग फैक्टर मतलब जो कि एसिड है और एसिड के साथ साथ पेप्सिन्स हैं, ये डाइजेशन के लिए अटैकिंग का काम करते हैं। तो दोनों का बैलेंस अगर होगा तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन अगर किसी कारण से अटैकिंग फैक्टर ज़्यादा या डिफेंसिव फैक्टर कम हो जाए तो फिर एसिड की ज़्यादा मात्रा के कारण से उस पर्टिकुलर जगह में कटाव छिलाव देखने को मिलते हैं, जिसे हम अल्सर कहते हैं। अगर पेप्टिक पार्ट में है तो peptic ulcer कहेंगे, duodenum पार्ट में तो duodenal ulcer में कहेंगे, कोलोन में होगा तो वो कोलोन अल्सर या तो फिर कोलाइटिस कहलाएगा, बिकॉज वो इन्फ्लामेशन तो कॉज करेगा ही करेगा। ये हमको प्रॉब्लम बताता है अल्सर की। अब ऐसे कई ड्रग्स हैं जो कि अल्सर में यूज होते हैं, जिसमें आपके Proton-pump inhibitor से लेकर के एंटासिड से लेकर के प्रोटेक्टिव जैक्टिव सुक्रालफेट वगैरह होते हैं। यहाँ पे आज हम बात करेंगे किसी दिए गए ड्रग की इवेल्युएशन कि क्या दिया गया ड्रग आपको आपके अल्सर होने के चांसेस को कम कर सकता है। यहाँ पे बेसिकली पीपीआई वगैरह दिया जाएगा। तो ये रहा हमारा आज के ऑब्जेक्ट का बेसिक प्रिंसिपल। दूसरा, Pylorus Ligation Method क्या है, यहाँ पे रैट हम यूज करेंगे। Pylorus ligation is simply आपके पाइलोरिक पार्ट को लाइगेशन करना है, एक थ्रेड जिसको हम लोग सूचर बोलते हैं उसकी सहायता से कस करके बांधना है, बट बहुत ज़्यादा कस के नहीं कि वो कुछ नुकसान पहुंचाए।
इतना टाइट बांधना है कि वहाँ से आगे मूवमेंट किसी भी पर्टिकुलर चीज़ों का ना हो। तो इसको हम वापस से टाई करके उसके स्किन के ऊपर वाले हिस्से को सूचर की मदद से सिलाई कर देंगे। अब एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के बाद देखेंगे कि जब वो आपस से कट करके देखोगे, उसके ग्रेटर कर्वेचर को ओपन करके देखेंगे तो वहाँ पे क्या आपको कुछ अल्सर के निशान दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं, ये हमको चेक करना है। इसीलिए इसका नाम कहलाया Pylorus Ligation Method. समझ में आ गया होगा आपको प्रिंसिपल। आगे बढ़ते हैं, एक्सपेरिमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। ये इंस्ट्रक्शन आपको समझने होंगे। पहला इंस्ट्रक्शन है rat fasted for 24 hours prior to the pylorus ligation process. आप जब कभी भी उस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंटल एनिमल का Pylorus Ligation Method फॉलो करोगे तो आपको उसके 24 घंटे पहले उसको फास्टिंग में रखना है, उसको खाना नहीं देना है। पानी आप एड लिबिटम दे सकते हो बट खाना नहीं देना, इससे उसके जो ऑब्जर्वेंस ऑफ एसिड है उस पर फर्क पड़ जाएगा। तो पहला चीज़ समझ में आ गया, फास्टिंग में रखना है। दूसरा, जो हमारे एक्सपेरिमेंटल एनिमल हैं इनको रैंडम तरीके से दो ग्रुप में डिवाइड करना है। एक ग्रुप में तीन एनिमल रखना है तो एक में तीन, दूसरे में तीन, टोटल हमारे पास छः एनिमल हो गए। इसके बाद हमको ड्रग को एडमिनिस्टर करना है दो दिन तीस मिनट पहले जब आप लाइगेशन के मेथड को फॉलो करोगे। मतलब अगर आप अब भी फॉलो करने वाले हो तो इसके दो दिन आधा घंटा पहले आपको ये ड्रग दे देनी है। कौन सा ड्रग? जिसकी स्टडी आप करना चाहते हो उस ड्रग को। उसके बाद रैट एनेस्थेसाइज विथ ईथर, उसके बाद आपको रैट को एनेस्थेसिया देना है जो कि उसको बेहोश कर देगा। उसके लिए आप क्लोरोफॉर्म भी यूज़ कर सकते हो, ईथर भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोसेस कहता है पायलोरिक लाइगेशन प्रोसीजर डन। उसके बाद आपको रेस्पेक्ट के साथ उसको हल्का सा कट करना है, उसके पायलोरिक पार्ट को बाहर निकालना है, उसको लाइगेशन करना है सूचर की मदद से, वापस उसको इंसर्ट करना है। फिर कहता है अगला अगला step, rat place in a separate cage and allow to recover. जिसको आपने लाइगेशन मेथड के लिए रखा, चुना, किया, उसके बाद उसको आप दूसरे केज में रख दो ताकि वो रिकवर कर सके। भाई आपने कट्स लगाए हैं, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा उसको रिकवर करने के लिए। 19 घंटे आफ्टर द पाइलोरिक लाइगेशन, जब आपने लाइगेशन किया उसके 19 घंटे बाद आप उस एक्सपेरिमेंटल एनिमल को रेस्पेक्टफुली सेक्रीफाइस करेंगे और उसके बाद उस प्रोसेस को आगे बढ़ाएँगे। रेस्पेक्टफुली बहुत एम्फेसाइज करिएगा, although these are the animals but we have to pay with special gratitude and respect to them. हालाँकि यहाँ पे इन सिलिको मेथड है बट एज्यूम करिए कि इन वीवो चल रहा है। उसके बाद एब्डोमेन को आपको ओपन करना है, स्टोमक को डिसेक्ट करना है, उसके कंटेंट को कलेक्ट करना है, सेंट्रीफ्यूज पे डालना है। स्टमक को ओपन करने के लिए आप लार्जर कर्वेचर की ओर जाओगे और वहाँ पे कोई अल्सर आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा है तो बाद में पता चलेगा, बट अगर आपको वो पार्ट दिख रहा है तो उसको एक माइक्रोस्कोप में टेन एक्स का मैग्निफिकेशन लेंस लगाकर कुछ की स्टडी करनी है, उसके बाद उसको स्कोरिंग करना है। ये हो गया हमारा बेसिक इंस्ट्रक्शन या कह लो इसके बेसिक प्रोसीजर। चलिए इसको कट करते हैं।
स्टार्ट करते हैं हमारा एक्सपेरिमेंट। इसके लिए हम इस एनिमल को ये एडमिनिस्टर कर रहे हैं आपका ड्रग इंट्रापेरिटोनियल तरीके से, that means IP तरीके से। तो ये जो रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन है वो मैंने आपको पहले से भी पढ़ा दिया था, तो आप चाहें तो थ्योरी से वो कवर कर सकते हैं। इसके बाद हम उसको रेस्पेक्टफुली एनेस्थेसिया, यूथेनेसिया देने के बाद देखिए उसके पर्टिकुलर पार्ट को कट कर रहे हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम को कट कर रहे हैं ताकि Pylorus Ligation Method को फॉलो कर सकें। रेस्पेक्ट के साथ कट करना है, नीचे और ऊपर मार्क लगा लेनी है कहाँ से कहाँ तक कट करना है। दो टाइप के सीजर आते हैं, एक नॉर्मल सीजर होता है, दूसरा ब्लंट सीजर होते हैं जिसका एक हिस्सा बिल्कुल भी धारदार नहीं होता। तो उस वाले हिस्से को जिसमें धार नहीं होता उसको हमेशा नीचे की ओर लगाना है और जिसमें धार होता है उसको ऊपर की ओर लगा करके कट करना है। कट बहुत सावधानी से लगाइएगा ताकि उसके इनर पार्ट डैमेज ना हो। ऑल्दो उसके रिकवरी के चांसेस नहीं के बराबर है, फिर भी आपको विद रिस्पेक्ट और विद डेडिकेशन आपको परफॉर्म करना है। इसमें आप देख रहे हो इस वीडियोस में कि हमने उसको रिस्पेक्टफुली कट किया, उसके इनर पार्ट को जिसको हम लोग अभी जाके लाइगेट करने वाले हैं, बांधने वाले हैं, टाई करने वाले हैं, उसको बड़े ही जेंटल वे में बहुत सोफिस्टिकेटेड तरीके से बाहर निकाला। अब यहाँ पे हम एक थ्रेड की मदद से, एक सूचर की मदद से इसको लाइगेशन करेंगे, इसको हम बांध देंगे। इसके कारण से क्या होगा, जो कंटेंट है अपर पार्ट का वो नीचे की ओर मूव नहीं करेगा और एसिड का जो सिक्रेशन होगा वो इसके ऊपर वाले पार्ट तक ही रहेगा, जिसके कारण से एसिड जो कि अटैकिंग फैक्टर है, और हमने पहले ही कहा है कि आपको 24 घंटे तक इसको फास्टिंग में रखना है, तो there is no food particle present over the surface, over the canal. तो यहाँ पे एसिड की मात्रा अधिक होगी जिसके कारण से अटैकिंग फैक्टर ज़्यादा काम करेगा और वो अल्सर कॉज करने की एबिलिटी रखेगा। तो हमने उसको लाइगेट किया, इनर पार्ट में वापस रखा। अब उसके जो स्किन है आप देख रहे हो उसको हम वापस से स्टिच कर रहे हैं इसको, और इसको हम रिकवर करने के लिए समय देंगे। एटलीस्ट 19 घंटे बाद ही आप इसको परफॉर्म करोगे। बड़ी तकलीफ होती है जब आप एक्सपेरिमेंटल एनिमल को गलत तरीके से हैंडल करते हो। आपको ये नहीं सोचना है कि वो एनिमल है, आपको ये सोचना है कि वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वो पेन फील कर सकता है। अब वो करे ना करे, आपको तो पेन फील करना ही है। That is why each and every step should be done with respectful manner. ये बहुत बड़ा प्रिंसिपल है फार्माकोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप रेस्पेक्ट नहीं करते हो तो आपको किसी भी तरीके से परफॉर्म करने का कोई हक नहीं बनता। तो हमने यहाँ पे देखा कि इसको पूरा स्टिच कर दिया। इसको स्टिच करने के बाद हम इसको रिकवर करने के लिए एक अलग से केज में रखेंगे, उसके बाद हम प्रैक्टिकल को परफॉर्म करना स्टार्ट करेंगे। So let me allow to finish this video, मैं इसको स्किप नहीं करना चाहता। अब ये हो गया फिनिश। इसके बाद हमने इन एनिमल्स को दो अलग अलग ट्रे में ट्रांसफर कर दिया, depending on their group belong to, vehicle treated और ड्रग ट्रीटेड। तो यहाँ पे क्या लिखा है रिमार्क में, सेलेक्ट आइदर व्हीकल ट्रीटेड और ड्रग ट्रीटेड ग्रुप, कोई एक को सेलेक्ट करना है। तो हम सबसे पहले तो व्हीकल ट्रीटेड सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे माउस नंबर के हिसाब से हम इसकी एक्टिविटी को देंगे। यहाँ पे देखिए वापस से वीडियो प्ले होगा, जो चीज़ अभी आपने देखा वही वीडियो वापस से चीज़ चलेगा। और ये मुझे नहीं लगता कि आपको बार-बार देखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि पहले मैंने पूरा वीडियो आपको दिखाया, कहीं भी पॉज, कहीं भी कोई स्किप, फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया। बट अब ज़रूरत है कि इसको हम फास्ट फॉरवर्ड कर दें, एक मिनट हम इंतजार नहीं कर पाएंगे। तो हमने इसको पूरा कंटेंट को लिया, जो उसके अंदर के सेक्शन थे उसको हमने लिया, ग्रेटर कर्वेचर को बोला गया था, वो ग्रेटर कर्वेचर को हमने लिया, उसको पिन अप किया, अब उसको हम टेन एक्स माइक्रोस्कोप से देख रहे हैं। तो इसका जो स्कोर आएगा वो नीचे आपको दिख रहा है। यहाँ पे हम इसको माउस को मान लेते हैं नंबर वन, इसका स्कोर हमने जीरो लिख दिया। अब अगले एनिमल की बारी आती है, इसी व्हीकल ट्रीटेड ग्रुप का सेकंड एनिमल लेते हैं और इसके वीडियोस को मुझे प्ले करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे ग्रेटर कर्वेचर का हिस्सा। तो यहाँ पे हम उस एनिमल को लेते हैं, सेकंड वाले को डाइसेक्ट करते हैं रिस्पेक्टफुली। 19 घंटे बाद जब हमने लाइगेशन किया था उसके बाद, तो यहाँ पे आप उसके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको कट करेंगे। ग्रेटर कर्वेचर मतलब पता है ना आपको ग्रेटर कर्वेचर क्या होता है, वो एक सी शेप में होता है। तो जिधर कर्व ज़्यादा होता है वो ग्रेटर कर्वेचर है, जिधर थोड़ा सकरा छोटा हिस्सा होता है वो उसका लोअर कर्वेचर होता है। तो वो ग्रेटर कर्वेचर की ओर देखिए वहाँ पे आपको दिख भी रहा है। तो उसको हम इस तरीके से कट करते चलेंगे। उसके बाद इसको हम एक किताब के पन्नों की तरह ओपन करेंगे और उसके कॉर्नर कॉर्नर पे पिन अप करेंगे और उसके बाद सुटेबल माइक्रोस्कोप की मदद से, जिसको हम लोग बफर Solution में अभी डिसॉल्व करके क्लीन कर रहे हैं, जो भी कंटेंट है वॉश आउट हो जाए। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको पिन अप करता हुआ नज़र आ रहा है, ये हम पिन अप करेंगे। थोड़ा प्रोसीजर में मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, तो यहाँ पे पिन अप करेंगे और हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि एसिड की वजह से इसके इनर पार्ट पे कोई डैमेज तो नहीं हुआ। इसको हम कैसे समझ सकते हैं कि आप ये देखो कि एसिड जो कि एक अटैकिंग फैक्टर है वो अंदर में है और वो डायरेक्ट कांटेक्ट में है, तो कोई घाव क्रिएट करेगा। यहाँ पे सिर्फ एक डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस से, एक रिप्रेजेंटेटिव पर्पस से ये इमेज लगाया गया है सॉफ्टवेयर में। एग्जैक्टली ये इमेज नहीं होगा आपको हर बार। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि थोड़े थोड़े आपको छेद नज़र आ रहे हैं, डैमेज नज़र आ रही है उसके स्किन पे, मसल्स पे, as compare to the boundaries of this, this image. तो इससे समझ में आता है कि नुकसान पहुंचा है उसको। तो यहाँ पे देखिए कितना वैल्यू आया है उसका काउंटिंग करने पे। काउंटिंग का मतलब है कि कितना कैसा ज़्यादा दिख रहा है आपका अल्सर, जितना ज़्यादा होगा उतनी ही काउंटिंग बढ़ेगी, नहीं तो जीरो फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएगा। जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन है, एग्जैक्टली इस इमेज पे मत जाइएगा, इसके फंक्शन को समझिए बस। तो यहाँ पे दिया है value 2.5, this is automated fitted है, हम इसमें कुछ नहीं चेंज कर सकते। तो ये 2.5 आपने नोट किया। अगले एनिमल को ले लेते हैं इसी व्हीकल ट्रीटेड का। अब ये जो वीडियोस है वो बार बार वही प्ले होगा, तो इसको हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेते हैं ताकि हम अपने काम को थोड़ा जल्दी कवर कर सकें। यहाँ पे वैल्यू आई ज़ीरो, तो इसको हमने नोट कर दिया ज़ीरो। मैंने कहा फिर से कि इमेज केवल रिप्रेजेंटेशन मात्र है, इमेज को देख करके हम कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं फिलहाल, वो वैल्यू पुटेड है ऑलरेडी, उसी को हम यहाँ पे नोट कर रहे हैं। तो ये हुआ हमारा व्हीकल ट्रीटेड। ऐसा ही करते हैं हम ड्रग ट्रीटेड के साथ में, पूरा का पूरा प्रोसेस, पूरा का पूरा वीडियोस बिल्कुल सेम होगा, रिजल्ट बस अलग होगा। इसको भी हम फास्ट फॉरवर्ड के लेके जाते हैं और इसके रिजल्ट को नोट करेंगे। ये ड्रग ट्रीटेड है, इसका स्कोर कितना आया ज़ीरो।
ये आप जीरो नोट कर दीजिए। दूसरा एनिमल ले लेते हैं, दूसरे एनिमल के साथ भी यही चीज़ चलेगा। वीडियो स्टार्ट कर दीजिए, इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दीजिए और आप चाहें तो उसको पूरा प्ले करके देख सकते हैं। इसकी वैल्यू आई ज़ीरो, ये भी आप नोट कर दीजिए। अब तीसरा लिया, चलिए इसको हम पूरा होने देते हैं। तीसरा लिया, तीसरे के बाद हमने वीडियो को स्टार्ट किया, वीडियो दैट मीन्स प्रोसीजर को स्टार्ट किया हमने। अब प्रोसीजर के बाद में जब उसके ग्रेटर कर्वेचर को ओपन करेंगे, पीएसएस से क्लीन करेंगे, मैग्नीफाइंग ग्लास से देखेंगे, तो उसके बाद हम पता लगा पाएंगे कि स्कोर कितना है, अल्सर के होने के स्कोर कितने हैं। ये स्कोर क्या होगा वो हम इसको नोट करेंगे, फिर फाइनली कैलकुलेट करेंगे, दोनों में कंपेयर करेंगे, व्हीकल ट्रीटेड और ड्रग ट्रीटेड में, और उससे हम ये देख के पता लगाएंगे कि आपका ड्रग काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये पूरा प्रोसेस बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये फार्माकोलॉजी अगर आप एम फार्म करने वाले हो तो स्क्रीनिंग फार्माकोलॉजी, स्क्रीनिंग मेथड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए इसकी वैल्यू आ गई और इसकी वैल्यू भी आ गई जीरो। तो यहाँ पे आप तीनों वैल्यू देख सकते हो, जीरो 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 है ड्रग ट्रीटेड के अंदर। इससे तो समझ में आ ही गया। लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं, हम जाते हैं ऑब्जर्वेशन पे। ऑब्जर्वेशन पे देखिए आपको टेबल नजर आ रहा है, ग्रुप को डिवाइड किया गया है व्हीकल ट्रीटेड और ओमेप्राजोल ट्रीटेड। यहाँ पे अब आपको ड्रग का नाम दिया, इससे पहले ड्रग का नाम नहीं दिया था, तो यहाँ पे था ड्रग ट्रीटेड। ओमेप्राजोल एक एग्जांपल है proton pump inhibitor that is PPI का, and this is very very useful drug in case of peptic ulcer as well as in case of GERD। तो यहाँ पे देखिए कैसा ये ग्रुप का है काउंटिंग। ये आपका व्हीकल ट्रीटेड है, पहले इसको कवर कर लेते हैं। माउस नंबर वन टू थ्री, उसका एवरेज वन का जीरो था, टू का टू पॉइंट था, थ्री का जीरो था, तो एवरेज निकाल लिया इसका zero point eight three and so on. वैसे ही ओमेप्राजोल ये ड्रग ट्रीटेड का ग्रुप का देखिए, तीनों का जीरो था तो एवरेज डेफिनेटली जीरो होगा। तो इससे हमको क्या समझ में आ रहा है कि पहले वाले में जो स्कोर था, अल्सर था, अगर आप सबको नहीं भी देखोगे ना तो केवल माउस के सेकेंड नंबर की वैल्यू देख लीजिए, ये इसका समझ में आ ही जाएगा आपका। तो ये आपको दिख रहा है टू पॉइंट फाइव स्कोर के अगर रेस्पेक्ट में बात करें तो यहाँ पे सब में जीरो जीरो है तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वैल्यू क्या आई हुई है। तो हम इस पे कंक्लूजन पे जाते हैं, कंक्लूजन पे क्लिक करेंगे तो दिख रहा है higher the number of ulcer count is vehicle treated group and the drug treated that reflect the anti ulcer activity of drug omeprazole has been shown. इसका मतलब यह है कि higher number of ulcer count दिख रहा है आपको व्हीकल ट्रीटेड में, अगर आप कंपेयर करते हैं ड्रग ट्रीटेड की तुलना में, तो इसका मतलब यह है कि ड्रग ट्रीटेड ग्रुप थोड़ा सा कम अल्सर शो कर रहा है, दैट मीन्स आपका जो ड्रग था वो काम कर रहा है। तो इससे समझ में आ गया कि आपका जो ड्रग था वो एवोल्यूशन को एट पार लेवल पे पार कर दिया, उसके अंदर Antiulcer Activity है। आपको समझ में आया होगा ऐसा मैं उम्मीद कर रहा हूँ। एक कमेंट बॉक्स में फीडबैक दे देंगे तो आगे के लिए हमारे लिए भी अच्छा लगेगा आपके वीडियो बनाने के लिए। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।